गुड इवनिंग एवरिवन, मेरा नाम जतिन बंसल है, आज आपां इंट्रोड़क्शन ओफ कम्प्यूटर दा पार्ट थ्री करांगे, जिस दे विच आपां नेक्स्ट ट्वंटी फाइव कोशन डिसकस करांगे, इस तो पहला दो पार्ट से डिसकस हो चुके ने, जे कर हाल समी तो पहले तुसी नहीं देखए, ता फिर तुसी अपनी चैनल दी वीडियो दी प्लै लिस्टी जाके देख सकते। तो होर भी थोनो computer memory दा पूरा chapter complete है, MS Word दा पूरा chapter complete है, तुसी ओवी वीडियोस देख सकते हो, थोनो पता है, पतवारी दे, exam दे, विच फिफटीन marks दा computer आना है, ता that's why भीटा थोनो एवले जरा computer पार्ट है, बहुत अच्छी तरिक्के ना prepare करना पहुगा, ठीक है, ता falling is the smallest computer, ता जे ना विचो सब तो smallest computer दी गल करिये, थोनो options given है, ता इनना विचो super computer mainframe ने एक ते laptop दे विचो laptop सब तो smallest computer है, ता D option दे उत्ते तुस्री टिक्कला दोंगे, ठीक है, नेक्स्ट, 77th question देखो गटा, the user generally applies dash to assess mainframe और super computer, मेंटा थोनों पता है, super computer दे mainframe computer जेड़े हुंदे ने, बहुत बड़े computer हुंदे ने, इना नू यूजर जेड़ा हुंदा है, जे user ने use करना है, ता with the help of terminals दी help दे नाल, आपा use कर सक दिया, ता ये option terminal दे उत्ते तुस्सी टेक्कला दोंगे, बिलकुल ओके, next question आप introduction दे विच, generation थोने सुनिया होन गया, computer दिया, five generations ने, ता सिद्धा जे आपा discuss direct MCQ कर देया, ता उस दे विच थोनों इनना ज्यादा समझ नहीं आओगा, ता पहला थोड़े पंज generation discuss कर लिए, उस तो बाद इना दे with respect MCQ बहुत easy रहन गे, थोनों याद करने विच काफी helpful हो होगा, ता चलो आपा साब तो पहला first generation computer का दे है, कला कला point बहुत important है, ता first generation computer साब तो पहला इना दा year पुछदा होंदा है, विच किस year range भी चांदे ने, ता उननी सो चाली तो लेके 56, उननी सो चाली तो लेके चपंजा तक दा जिड़ा, अपना year range है, अपनी first generation दे computer technology का भी मतलब है, विच मेन component के रा यूज किता जांदा सिगा, तो vacuum tubes नू मेन यूज किता जांदा सिगा, फर्स्ट अपनी generation दे विच्छ, speed किन्नी कहुंदी सिगी, first generation computers दी, 10 दी power minus 3 seconds, जीनो आपा milli seconds के दनने है, ता याद रखो, जे speed थोड़ी कट सिगी, ता first generation computer दी speed सी, milli seconds दे, विच्छ, speed सिगे, storage device, ता इना विच्छ, जेडी भी storage device दा, आपा यूज कर दे सिगे, ता केडी सिगी हो, magnetic drum दा, यूज कर दे सिगे, storage device दे, विच्छ, नेक्स्ट है का अपना operating system, ता इस दे विच्छ, आपा केडा operating system दा, यूज कर दे, फर्स जनेरेशन दे, language केडी यूज होई सी, machine language, machine language तो नो पता है, 0101 दी form दी, language होंदी है, machine language, ते ना दी example दी काल करें, बहुत वारी question example दा, आंदा होंदा है, फर्स जनेरेशन दे, विच्छ, केडी केडी मेन example है, यूनिवैक अपने पहला question डिसकस केता है, यूनिवैक दे, यूनिवैक दे, computer सीगे, ठीक है, इस तो के next चाल दे, आपा, सारे point सेम मिलनगे, बस थोड़ा होड़ा फर्क होएगा, ता त्यार ना, देखो, first generation दा comparison, second ना करें, ठीक है, ना, तो हुझे आपा देखिए, second generation दा time period, यूनिवैक तो लेके 63 तक सीगा, तो नो यूनिवैक ताइम पिरिड य अले चैनल ते नमें हो ता प्लीज चैनल नू सब्सक्राइब करो, जैथो नू वीडियो बहुत है ता पसांद है ता लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल नू ते कमेंट भी जरूर करें करो बटा, तो यूनिवैक जरूर करदा करो, ता जो मेंनू भी motivation मिल सके, बाद तो बाद वीडियोज थोड़े नाल मैं शेर कर सका, ता की टेकनोलजी दिकल करें, सेकंड जरूरेशन दे विच ट्रांजिस्टर्स दा यूज किता गया सिगा, की टेकनोलजी दे विच थोनू पता ही है, वैक्यूम ट्यूब्स नू बहुत बारी कोश्चन इस फोर्म जान दा भी वैक्यूम ट्यूब्स नू रीप्लेस केड़े कंपोनेंट नाल किता गया सिगा, ट्रांजिस्टर्स दे नाल किता गया सिगा, ठीक है, इस दी स्पीड थोड़ी जी इस तो डबल होगी सी, दास दी पावर माइनस 6 सेकंड, जिन आपा माइक्रो सेकंड का दनने है, तो प्रीफिक्स पड़े हों तो पहला मिली आंदा होंदा है, फिर माइक्रो आंदा होंदा है, तो माइक्रो ज्यादा स्मॉल वैल्यू है, एस कंपेर टू मिली, ठीक है ना, ता स्टोरेज डिवाइस जेडी इस दे डिवाइस, जिमें आपने फर्स्ट जनरेशन देची देख शेरिंग, मल्टी टास्किंग दा यूज कर देया, पा उपरेटिंग सिस्टम, लेंग्वेज दा किज दा यूज किता सिगा, असेंबली लेंग्वेज दा यूज किता सिगा, इस दे विच आपने, ते एक्जम्पल्स की की ने इस दिया, आई बीम 700, आई बीम 650, आटलस, यूज के सारे एक्जम्पल्स ने अपनी यां सेकंड जनरेशन दे कम्ट्यूटर्स दिया, तक फरस्ट ना कंपैरिजन करें भी इस फरस्ट विच आपने वैक्यूम ट्यूब्स यूज किता से दे आप पाने ट्रांजिस्टर यूज किता सिगा, फरस्ट जनरेशन उनी सो तक सिगे च्पंजा तो लाके अपने त्रेहंट तक है इस देना थोड़ा मन्च बोल के देख्या करो अपना तै इस देना थोनूब्स बहुत अच्छी पर प्रेशन हो जूगी, ठीक है ना मांड भी तोड़ा याद करके देख्या करो, नेक्स्ट अपा थर्ड जनरेशन भ गल करिए इस दा टाइम पीरिड है गा 1964 तो लेके 1964 तो लेके 1971 तक ठीक है इस दी की टेकनालोजी थर्ड जेनरेशन चे रहा यूज किता गया सिगा इंटीग्रेटिड सरकेट्स यूज किता गया सिगा IC चिप्स जीनों आपा बोल देया इस दी स्पीड की नी सिगे दास्थी पावर माइनस नाइन सेकंड्स जिसनों आपा नैनो सेकंड्स भी कहनने होने है स्टोरेज डिवाइस मेन स्टोरेज मेमरी जी में पहला अपना मैगनेटिक कोर सीगी मैगनेटिक ड्रम सीगा पहले विच्छ दुझे मैगनेटिक कोर सीगी ते थर्ड दे विच्छ की सीगे अपना आगया मेन स्टोरेज मेमरी आगया ठीक है operating system तो यूज केदा किया सी, Real-Time and Multiprogramming, Real-Time भी option जा सकता है, Multiprogramming भी option दे विचे आसकता है, तो लेंगवेज दा कि दा यूज केदा किया सी, का High-Level Language, इननोपोर्टरान, कोबोल बोल देया, या अँपनी थर्ड जनरेशन दे विचे ना यूज केदा किया सी, या आपनी फॉर्थ जेंरेशन आजन दी है फॉर्थ जनरेशन आने सेंटीए तो लेकि प्रेजेंट तक हुं दिया अपनी फॉर्थ जनरेशन दे computer okay तो याद रखो पहला स्लोट है गा फर्स्ट जनरेशन दा 1940 तो लेकि 1956 तक दा सेकेड 1956 तो लेकि 1963 था थाड 1963 तो लेकि 1971 दा थी फोर्थ 1971 तो लेकि अट प्रेजेंट तक दा okay ते की technology फोर्थ जनरेशन दे विच आपा micro processor दा यूज कर रहे हैं कई वार यहों micro processor देगा थे LSI थे VLSI जी वन्हों आपा large-scale integration ते very large-scale integration करना है कि जरा micro processor है यह अपना large-scale integration ते very large-scale integration technology देना लही बिल्ट हूंद है okay ता micro processor दा अपा इस्तेमाल कर दा था उन्हों पता ही होगा अपा आप अपरसेसर अपना computer दे विच केड़ा परसेसर यूज़ कर दे है हुन भी तुसी टर्म mobile phone दे विच भी यूज़ कर दे हुन भी केड़ा परसेसर लग गया है अपने phone दे विच हाना ता इस तरीक के ना speed is the whole increase होगी 10 दी पावर माइनस 12 seconds पिको सेकंड जीनो आप बोल दे होने हा storage devices दे जा semi conductor memory chip semi conductor memory chip जी में RAM हो गया ROM हो गया cache memory है जही है memories दा इस्तेमाल होन लग गया operating system time sharing real time network graphic user interface सारे यूज़ होन लग गया languages दी गल करिया और actual SQL language दा यूज़ होन लग गया example दीगाल करिये ता example apple computer IBM PC होगे Microsoft PC जीज़ कल चाल देने IBM दे सारे fourth generation दे computer zone देने ठीक है इस तो next आप फिफ्ट generation दीगाल करिये a present and beyond भी अज तो जाब beyond उस तो बाद दीगाल कर लिए key technology ULSI यूज़ किता ultra large scale integration ते main example वास ही artificial intelligence बहुत बार यांदा भी artificial intelligence दा यूज़ के लिए generation जो रहा है फिफ्ट दे विच और इस दे विद रस्पेक्ट कोई कोशन दे speed साबनाल ज्यादा highest storage भी ज्यादा हूं दी है as compared to आपके दिए जेरी भी फॉर्थ जेनेरेशन दे computer सेने ओके तहुन इस तो बाद आपा कोशन दे प्रैक्टिस कर दे आपने ता जी में कि तुसी 78 कोशन देख सकते हो दी फिर्स्ट जेनेरेशन कंप्योटर कुड़ डू ता जेरा फिर्स्ट जेनेरेशन दा कंप्योटर सेगा हो अपना बैच पर सैसिंग यूज करते सेगे जे तुसी पहली जेनेरेशन दे थी यूरी पॉइंट सुनिया में तो बटा तो थे लिख्या सिगा मैं ऑपरेटिंग सिस्टेम के ता यूज किता सिगा बैच पर सैसिंग ता इस्तिमाल करता सिगा जी वीचे फे मैगनेटिक की यूज हो या हुगा कोरी यूज हो या सिगा ता सी ऑप्षन मैगनेटिक कोर दे उते तुसी टिकला सकते हो बिल्कुल ओके नेक्स्ट कोश्चन एटियत कोश्चन दिगाल करी आपा स्पीड ओन सैके जनरेशन निजर मुट्यूटेशन आता स्पीड जेरी सैकं जेरी एकन जेरेशन यह हो या forgive एचन ऊप्वे तर हो यूच नहीं का नेक्स्ट तर्गेट नेक्स्ट कोश्चन देखू इन विच जनरेशन डिट अपडमिंगung स्टा मल्टी कोश्चन कि थो है थार्ड जनेरेशन तो है था सी ऑप्शन थार्ड दे होते दूसी टिकला दोंगे नेक्स्ट सीपी यू इस दी डैश ओफ दी कंप्यूटर ता बहुत वारी सिंपल टाम थोने सुने होगा भी सीपी यू किया ब्रेइन अपने कंप्यूटर दागा जो भी कैलकुलेश बहुत बड़े बड़े साइजए गूंचे और की इस्तिमाल कर देखे के वैक्यूम ट्यूब दाइस्तिमाल कर देखे दा डी और आपशन वैक्यूम ट्यूब दा तुसी टिकला सकते ओग नेक्स्ट एट्टी फॉर्थ वोशन देखो आई बेएम पीसी जैन एग्जामपल channels off IBM PC कि इस दी इग्जामपल सिगे जहाद परसनल कंपिटर देखे से IBM आई बेम दे ता फोर्थ जनरेशंग कंपिटर सिगे ता फोर्थ जनरेशन देुड़ते तुसी टिक ला सक देऊ ठीक है तब दी ऑप्शन फोर्थ जनरेशन दे तिसी टिक ला दोंगे next these are specially designed computer chips reside inside other device such as your car your electronic thermostat ता कुछ केंदे है जही डिवाइस हुं दिया जरी थोड़े डिवाइस चिप हुं दियाने जरी थोड़े डिवाइस दे साइड़े साइड कार देने तो अबेश जिगा लवनों आपकी बोलांगे एंबेड़ेड किसे डिवाइस दे इंसाइड चिप लगाना ता इंबेड़ेड सिस्टम बोल देता है इंबेड़ेड कंप्योटर अपना सी दे उते तो सी टिक लगा दोंगे बिल्कुल ओके नेक्स्ट ऐटी सिक्स्त कोश्च देगदें आप दी नेम फोर दी वे दार कंप्योटर मैनुप्योट डाटा इंटु इंपरमेशन इस ता इसनों आपकी बोल दे पर सैसंग बोल दे दी आप्शन पर सैसंग देओते तो सी टिक लगा दोंगे नेक्स्ट कंसेप्ट ऑफ कैंश मेमरीज वाज इंट्रोडूज दिन डाश जन्रेशन आपको रहता है तो पैता कैश में मेमरी था अपने डिसकस किता होया है सब तो फास्टेस्ट मेमरी होंधेगे एवनकि रिजिस्ट्र उस्टों भी फास प्डैस्ट हमदे ने मटके उसी टिक लगा सकते हूं बिलकुल ओके नेक्स्ट विच ओफ दी फॉलिंग फंक्शन ओफ और कंप्यूटर विच वन इस नोट ओफ दी फंक्शन ना सारे फंक्शन नियुकेड़ा फंक्शन नहीं है गाता अब्यस्टी का लाई जिड़ा अपना अधिस्टी कम्प्यूटर रहे वह कोदे भी अनलाइस नीकार सकता है मतलव अपना दिमाग नहीं लगा सकता है को जबिएवी संदी उस्दे कोडिंग इंपूर्डिंग ही कम गर दर हो गद्यारिंग डाना मतलव इन्पूट डाटां मतलब इंपूट अपने दिनने हुने ठी टाइम शेरिंग जेड़ा है गा सेकंड जनेरेशन दे विच पॉसिबल होया सिगा ता इसकर का पाई बी ओप्शन दे तुसी टिक लगा दूंगे तीक है नेक्स्ट विच ओफ दी फॉलिंग रफस्ट जनेरेशन दे कम्पुटर सिगे ओनानी मशीन लेंग्वेज दा इस्ते दोस्त एक्सपेंसिव जरा कंपूटर होंदा हो आपना सूपर कंपूटर होंदा था डी आप्शन सूपर कंपूटर दे होते तुसी टिक लगा दोंगे नेक्स्ट विच लेंग्वेज डिरेक्टली अंडर्स्टूड बाइधी कंपूटर विदाउट आट ट्रांसलेशन तो केड़ी लेंग्वेज जरी कंपूटर नों सिद्धी समझ आजन दिया है उन्हों किसे भी ट्रांसलेटर दी लोड नहीं हुंदी तो बला जरा हुंदा है वो मशीन लेंग्वेज होंदी है था सी ऑप्शन मशीन मशीन लेंग्वेज दे होते तुसी टिक लगा दोंगे 93rd कोशन देखो विच ऑफ दी ऊसिजज हए हैंड आध ऑपरेटिंग सिस्टम थैनर रही था हैंड आध ऑपरेटिंग सिस्टम दाइस्टम रही तो पीड़ी जी डिवाई से एक हैंड हलो अपरेटिंग सिस्टम दाही इस देविच नेक्स्ट विच वव दी फार्लिक इंटेगरल पार्ट ओफ दी गुर्म थाफ पर्ट था इना जिए शुर्ण मोस्त इंपोरेंट पार्ट नहीं को सी पी पे उता है गिए मौस भी होंदा या मुनिटर इूप्यास नहीं हों दो तो सिस्टे बिना वी कम सार सकदें यूप एस था डी ओप्शन यूप्यास देत सब्सक्राइब नेक्स्ट लोड इंस्ट्रक्शन इस मोस्ली यूस्ट डेजिगनेट आ ट्रांसफर फ्रों मेमरी तो अ परसेसर रिस्टर नोन आज ता जिरी इंस्ट्रक्शन नू लोड कर दें आप बिल्कुल अपना परसेसर रिस्टर दे नस्दीक हुंता है ता उसनों अकमूलेटर बोल देया था ए ओप्शन अकमूलेटर दे तुसी टिक लगा दोंगे ता 98 कोश्चन देगे अपना दी कॉम्निकेशन लाइन ब्तवीन सीपी यू मेमरी और पैरिफेरल इस कॉल्ड जे डिवी लाइन दे थू पैटा सीपी यू मेमरी जा पैरिफेरल कम कर दे नो की बोल दे बस बोल दे ता ए और ऑप्शन बस दे तुसी टिक लगा दोंगे ता नेक्स्ट कोश्चन आदी चोंट्रोल यूनित नो गूर्ट का रहे था नेक्स्ट टाइम शेरिंग एड ओन लाइन कॉम्पटेशन बिकेम पॉसिबल इन डैस जनेरेशन ता टाइम शेर के ओनलाइन कंपूटेशन बेटा अपनी थर्ड जनरेशन जो पॉसिबल होई सिगी ता इस देन आल आजदा पाट खत्म होया ता थैंक्स यू एवरीवन फॉर वाचिंग माई वीडियो जैका था नू वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई है ता अपने फ्रेंड जी शे आमकर सकूँ थैंक्जू एवरीवन